जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सभी का हमारे चैनल Akhand Gyan में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। navratri के इस महापर्व की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। माँ शेरावाली navratri के इन विशेष दिनों में आप सब पर हमेशा अपनी कृपा बरसाती रहें और आप सबकी हर तरह की मनोकामना पूर्ण करें, यही मेरी माँ शेरावाली से प्रार्थना है। कोई भी पूजा अगर शास्त्रीय विधि विधान और पूरी निष्ठा के साथ की जाए तो वो पूजा जरूर सफल होती है। ऐसी पूजा साधक को पूर्णता और शुभ फल देने वाली होती है। माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों में माँ दुर्गा का नौवां स्वरूप siddhidatri माता के नाम से जाना जाता है। माँ दुर्गा की नौवीं शक्ति siddhidatri सभी प्रकार की सिद्धियों को देने वाली है। maa siddhidatri के भक्तों के लिए कुछ भी अगम्य नहीं रह जाता। ब्रह्मांड पर पूर्ण विजय प्राप्त करने की सामर्थ्यता उनमें आ जाती है। navratri के नौवें दिन माँ दुर्गा के नौवें स्वरूप Mata siddhidatri की पूजा अर्चना की जाती है। navratri में की गई सारी पूजा का पुण्य फल भक्तों को maa siddhidatri इस दिन देती हैं। मार्कंडेय पुराण के अनुसार ये आठ सिद्धियाँ अणिमा, महिमा, गरिमा, लघिमा, प्राप्ति, प्राकाम्य, ईशित्व और वशित्व हैं। maa siddhidatri अपने भक्तों को, अपने साधकों को ये सभी सिद्धियां प्रदान करने में समर्थ हैं। देवी पुराण के अनुसार भगवान शिव ने इनकी कृपा से ही इन सिद्धियों को प्राप्त किया था। इनकी अनुकंपा से ही भगवान शिव का आधा शरीर देवी का हुआ। भगवान शिव का आधा शरीर नारी का हो जाने के बाद से ही भगवान शिव अर्धनारीश्वर के नाम से प्रसिद्ध हुए। Mata siddhidatri का स्वरूप बहुत ही सौम्य और आकर्षक है। माता के चेहरे की हल्की सी मुस्कान इनकी सुंदरता को और भी आकर्षक बनाती है। माँ की चार भुजाएं हैं। दाहिनी तरफ की पहली भुजा में माता ने चक्र और दूसरी भुजा में गदा धारण कर रखा है। बाईं तरफ की एक भुजा में शंख और दूसरी भुजा में कमल का पुष्प ली हुई है। Mata siddhidatri का यह दिव्य, मनमोहक, ज्योतिर्मय और आकर्षक स्वरूप कमल पुष्प के आसन पर विराजित है। Mata siddhidatri का वाहन सिंह है। navratri के दिनों में जब भक्त माता दुर्गा के आठों स्वरूपों की नियमित भक्ति भाव, पूर्ण आस्था, विश्वास के साथ पूजा करते हुए अपनी भक्ति साधना को पूरी तरह निभाते हुए दिव्य स्वरूपा, भक्तवत्सल, ममतामयी, ज्योतिर्मयी, सर्वशक्तिशाली और सभी तरह की सिद्धियों और प्रसिद्धियों को देने वाली माता siddhidatri की शरण में आता है, तब माता अपने भक्तों को दुर्लभ से दुर्लभ अलौकिक दिव्य शक्तियों को प्रदान करने में थोड़ी भी विलंब नहीं करती। माता अपने भक्तों को जन्म जन्मांतर के पापों से मुक्ति देती हैं और अपने भक्त के वर्तमान की सारी ज़रूरतों, इच्छाओं, मनोकामनाओं को पूर्ण करते हुए उनके भविष्य को भी अत्यंत सुखद, समृद्ध और उज्जवल बनाती हैं। ऐसी ममतामयी, भक्तवत्सल, सभी सिद्धियों को देने वाली Mata siddhidatri को हम सभी भक्तों का शत शत बार प्रणाम। जय माता दी, जय माँ siddhidatri. navratri के दिनों में यदि Maa Durga के सारे नौ स्वरूपों की पूजा पूर्णतः शास्त्रीय विधि विधान से की जाए तो Maa Durga अपने sadkon को, अपने भक्तों को, यहाँ तक कि देवताओं को भी सभी तरह की सिद्धियाँ आसानी से प्रदान करती हैं। उन्हें अलौकिक सुख, दिव्य शक्तियाँ, प्रचुर धन, आरोग्यता, सौभाग्य, समृद्धि, समस्त तरह के संसारिक सुखों के साथ साथ उनकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करके अंत में साधक को मोक्ष प्रदान करती हैं। navratri में आप सब भी माता के जयकारे लगाएं और कमेंट सेक्शन में जाकर कम से कम एक बार जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अब तक आपने मेरे चैनल Akhand Gyan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही बेल बटन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको मेरे नए आने वाले वीडियो के अपडेट्स और नोटिफिकेशंस आसानी से मिल सकेंगे। एक बात और दोस्तों, ये सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है। Thanks for watching.